देखिए, इस समय की राजनीति में आप लोगों को ऐसे कम ही नेता मिलेंगे जिनमें आप देखिए कि उनकी तारीफ करने वाले उनकी पार्टी में तो होंगे ही, साथ में ही आप देखिए विपक्ष भी उनकी तारीफ करता हो, उनके कामों की तारीफ करता हो। तो इनमें आप देखिए आज के समय नितिन गडकरी साहब हैं। आपने देखा होगा कि इनके कामों की तारीफ विपक्ष भी करता रहता है, इनके पार्टी के नेता तो करते ही हैं। और एक समय आप देखिए अटल बिहारी वाजपेयी भी ऐसे ही व्यक्तित्व रखते थे जिनकी तारीफ आप देखते थे कि विपक्ष के द्वारा भी की जाती थी समय समय पर। तो आज हम लोग नितिन गडकरी साहब के बारे में बात करने वाले हैं। इनकी राजनीतिक यात्रा किस तरह से रही है उस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद हैं उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और विवाद इसलिए हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं जब आप लोग किसी काम में करने लगते हैं, कोई भी चाहे राजनीति हो या आप किसी और क्षेत्र से जुड़े हों, तो आप सभी जानते हैं कि आपके प्रशंसक भी होते हैं, आपके आलोचक भी होते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि आपको पसंद करने वाले भी होते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं। तो आपसे विवाद का जुड़ना स्वाभाविक सी बात रहती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि नितिन गडकरी साहब एक किसान, एक आप सोचिए कि मध्यम मीडियम परिवार से निकल के आए हुए हैं, और आप सोचिए कि आज उन्हें जो सफलताएँ मिली हुई हैं, जो राजनीतिक पद मिले हुए हैं, ये इनकी अपनी मेहनत के कारण मिले हुए हैं। कोई इन्हें आप देखिए पारिवारिक जो राजनीतिक विरासत होती है ना, ये इस कदर का इनके साथ कुछ संबंध नहीं रहा है। और आपकी स्क्रीन पर दिख भी रहे हैं और हमेशा आप देखिए इसी तरह मुस्कुराते रहते हैं और ऊपर वाला हमेशा इन्हें मुस्कुराते रखे इसी तरह। तो नितिन गडकरी के अगर हम लोग पूरा नाम देख लीजिए, मुझे तो लगता है कई लोगों को तो इनका पूरा नाम भी याद नहीं होगा, मालूम ही नहीं होगा। नितिन जयराम गडकरी इनका पूरा नाम है। और वैसे आप लोग सभी जानते हैं इन्हें नितिन गडकरी के नाम से, और फ्लाई ओवर, फ्लाई ओवर मैन के नाम से भी ये ओवर एक तरह से प्रसिद्ध हैं। इनके जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 27 मई उन्नीस सौ सत्तावन में इनका जन्म हुआ था। नागपुर बॉम्बे, बॉम्बे स्टेट, वर्तमान में महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था। महाराष्ट्र को देख लीजिए, और आप सभी जानते हैं कि महाराष्ट्र राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यहाँ भी आप देखें कि राजनीति काफ़ी सरगर्मियाँ बनाए रखती है। कभी आप देखिए कि उद्धव ठाकरे साहब बीजेपी के साथ रहते थे, और अभी आपको लोग देख रहे होंगे कि आजकल दूसरी विपक्ष के साथ चले गए। और मुझे लगता है कि राजनीति में कुछ भी संभव है। आप सोचें कि इसका गठबंधन इससे नहीं हो सकता है। मुझे लगता है कि राजनीति में ऐसे भी दिन देखने पड़े कि बीजेपी और कांग्रेस का भी गठबंधन हो जाए। इसके कई, इस तरह के कई उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे। उत्तर प्रदेश में आपने देखा, कभी सोचा था कि मायावती और अखिलेश यानी कि मुलायम सिंह के बीच गठबंधन होगा 2019 के लोकसभा चुनाव में? देख लीजिए। तो महाराष्ट्र के बारे में याद रखिए, 1 मई 1960 को महाराष्ट्र राज्य बनाया गया था। और आपको मालूम होना चाहिए कि 1 मई को महाराष्ट्र दिवस के रूप में मनाते हैं। और महाराष्ट्र की दो राजधानी है, एक तो मुंबई और दूसरी है नागपुर विंटर राजधानी है। और यहाँ देखें तो विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं और लोकसभा में आपको 48 सीटें देखने को मिलेगी। तो महाराष्ट्र से ही संबंध है नितिन गडकरी साहब का। अगर हम लोग इनके पिता की बात करें तो जयराम रामचंद्र गडकरी इनके पिता का नाम, और जो एक किसान थे, क्या थे? किसान थे। इनकी माता की बात करें तो भानुताई गडकरी इनकी माता का नाम, और पत्नी की बात करें तो कंचन नितिन गडकरी इनकी पत्नी का नाम, और सामाजिक कार्यकर्ता है इनकी पत्नी। इनके बच्चे तीन हैं, निखिल गडकरी, सारंग गडकरी दो बेटे हैं, और केतकी गडकरी इनकी बेटी का नाम है। और आप देखेंगे तो इनकी शिक्षा की अगर हम लोग बात करें तो एम कॉम किया हुआ है, एल एल बी किया हुआ है, बिजनेस, बिजनेस मैनेजमेंट में डिप्लोमा भी किया हुआ है। आप कहिए एक तरह से कि ये वकील भी हैं, कानून की पढ़ाई भी इन्होंने की हुई है, और आप समझ रहे हैं बिजनेसमैन भी हैं। और जाति की बात करें तो ये मराठा, जो मराठा ब्राह्मण होता है ना, उस जाति से इनका संबंध है। इनके व्यवसाय की बात करें तो वकील भी, उद्योगपति और भारतीय राजनेता भी है। और राजनीतिक दल आप सभी जानते हैं भारतीय जनता पार्टी है, बीजेपी है इनकी राजनीतिक दल। और पसंदीदा नेताओं की बात करें तो अटल बिहारी वाजपेयी और नरेंद्र मोदी इनके पसंदीदा नेता हैं। अब बात आती है राजनीतिक यात्रा की, तो आप देखेंगे कि नितिन गडकरी साहब 1976 में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीपी में शामिल होने के बाद भाजपा छात्र शाखा के विदर्भ क्षेत्र के सचिव बनते हैं 1976 में। और आप देखिए 1976 वही साल है जब हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगा हुआ था। इंदिरा के गांधी के समय आपने देखा है ना, 1975 से लेकर 77 के बीच। और आप सभी लोग कॉलेज में पढ़े होंगे, स्कूलों में पढ़े होंगे। एबीपी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद आपके यहाँ भी होता है, और आपकी भी अगर दिलचस्पी है राजनीति में तो आप इस तरह के किसी संगठनों को ज्वाइन कर सकते हैं। और छात्र जीवन से ही राजनीति शुरू करना चाहिए। फिर आप देखेंगे 1981 में गडकरी को भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। और आपको बता दूं कि जब आप जमीनी हकीकत से जुड़े रहते हैं, अब आप सोचिए कि नितिन गडकरी साहब छोटे से पद पर उभर कर आप देखिए यहां तक आए हुए हैं, तो वो बेहतर राजनीति को जानते हैं, राजनीति को समझते हैं।
फिर आप देखें कि गडकरी को 1990 में महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य के रूप में चुना गया। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर 1999 के बीच गडकरी महाराष्ट्र सरकार में पीडब्ल्यूडी मंत्री भी रहे। और गडकरी ने गडकरी ने उन्नीस सौ छियानवे सन 2002 2008 के चुनाव में अपनी एमएलसी सीट बरकरार रखी और भाजपा ने बने उन्हें वर्ष 2004 में राज्य इकाई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया था। फिर आप देखेंगे 2009 में राजनाथ सिंह के बाद उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष पद पर भी काम किया और जनवरी 2013 में इस पद को इन्होंने छोड़ दिया था। आप सोचिए कि हर पद पर छोटे-छोटे पदों पर वो उनकी नियुक्ति हो रही, पूरा हर एक क्रम को समझ रहे हैं वो। फिर गडकरी ने 2014 के आम चुनाव में नागपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और अतः वो, वो जीत भी गए इसमें। और आप सभी जानते हैं कि जो लोकसभा का चुनाव होता है ना, इसमें आप देखते हैं कि 25 साल आपकी उम्र होनी चाहिए अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है। और इसके लिए वोट होता है जनता करती है, जिसकी उम्र 18 साल की हो चुकी होती है उसका मतदाता सूची में नाम जुड़ जाता है। और आप सभी जानते हैं कि वही वोट डालने भी जाता है। आपका भी अगर 18 साल के हो चुके होंगे तो मतदाता सूची में नाम भी आ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। और उस वर्ष केंद्रीय मंत्रिमंडल में उन्हें सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय का पोर्टफोलियो भी दिया गया था। फिर सितंबर 2017 में गडकरी को नौवहन और जल संसाधन, नदी विकास और गंगा काया, कायाकल्प मंत्रालय का प्रभार दिया गया। 2019 में लोकसभा चुनाव में उन्होंने कांग्रेस के नेता नाना पटोले को एक दशमलव संतानवे लाख वोटों के अंतर से हराया और केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मंत्री बने। और साथ में ही इन्होंने कुछ समय के लिए सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय भी संभाला था। तो इनकी राजनीतिक यात्रा हो गई। अब विवाद की जैसा कि बात आया हुआ था कि विवाद भी जुड़े हुए। एक गरीब क्लीनर क्लीनर की बेटी योगिता ठाकरे नाम की लड़की का सब नवंबर 2011 में गडकरी की सफेद होंडा सीआरवी कार के अंदर मिला था। और मृतक के परिवार के सदस्यों के अनुसार मंत्री और उनके सहयोगियों द्वारा किए गए घोटाले को देखने के बाद उसकी हत्या कर दी गई ताकि वह इसकी जानकारी पुलिस तक ना पहुंचा सके। पुलिस को के निष्कर्षों के बाद वह दोषपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक लॉकिंग सिस्टम के कारण कार में फंस गई थी और उसकी दम घुटने से मौत हो गई थी। लेकिन उसके परिवार ने दावा किया कि यह यौन हमले के तहत एक हत्या थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में साफ तौर पर कहा गया कि उसके शरीर पर गुप्तांग समेत उन, उन्नीस नए जख्म के निशान हैं। तो इससे इस समय भी आप देखिए जब ये घटना घटी तो उस समय भी काफ़ी इनकी चर्चाएं बनी हुई थी। फिर आप देखेंगे गडकरी 2012 में तब सुर्खियों में आए जब उनकी पूर्ति समूह नाम की एक फर्म कथित धन शोधन और जालसाजी के आरोप में प्रवर्तन निदेशालय की जांच के दायरे में आई थी।
और पूर्ति समूह में दो दर्जन से अधिक कंपनियों के निवेश के मीडिया रिपोर्टों के सुझाव के बाद इसे ईडी जांच का सामना भी करना पड़ा था और इन सभी फर्मों को गडकरी की अध्यक्षता वाली पूर्ति समूह द्वारा ऋण प्रदान किया गया था। इस जांच ने राउंड ट्रिपिंग और मनी लॉन्ड्रिंग की ओर इशारा किया था। कहानी का कहानी एक बार फिर 2014 में सामने आई जब उन्होंने ई रिक्शा पर प्रतिबंध को समाप्त करने की घोषणा की थी और इसे उनके रिश्तेदारों कंपनी पूर्ति ग्रीन टेक्नोलॉजीज को लाभ पहुंचाने के प्रयास के रूप में देखा गया। हालांकि इस आरोप का केंद्रीय मंत्री ने खंडन भी किया। उन्होंने कहा कि उन्हें ई रिक्शा बनाने वाली किसी भी फार्म में कोई दिलचस्पी नहीं है, ना ही उनके परिवार का कोई सदस्य किसी ई रिक्शा निर्माण कंपनी से जुड़ा हुआ है। फिर आप देखेंगे महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से ठीक पहले भारत के चुनाव आयोग ने गडकरी को उनके बयान के लिए कारण बड़ा बताओ नोटिस जारी किया था, जिसमें मतदाताओं को रिश्वत लेने के लिए प्रेरित किया गया था और उन्होंने मराठी भाषा में अपना भाषण दिया जिसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। और अब मैं आपके चेहरे देख रहा हूं और मेरे पास चेहरा पढ़ने के माध्यम से भविष्यवाणी की भविष्य की भविष्यवाणी करने का कुछ कौशल है। आपके पास अगले दस दिनों में लक्ष्मी दर्शन आने वाली है। सभी गांधीवादी पाँच हजार रुपये मांग रहे हैं और महंगाई के इन दिनों में एक बात का ध्यान रखें, चाहे जो चाहो खाओ और जो चाहो पी लो, मिले उसे रख लो। और यह वह समय है जब अवैध रूप से कमाया हुआ धन गरीबों के पास जा सकता है और इसलिए लक्ष्मी को ना ना कहें, लेकिन वोट करते समय सोचें कि आपका वोट महाराष्ट्र के विकास के लिए होना चाहिए। एक तरह से आप समझ रहे हैं इनका इशारा किस तरफ था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब आपके क्षेत्र में कभी भी चुनाव होता है तो उस समय पैसा बांटा जाता है और आप देखिए कि हर पार्टी वाला पैसा बांटता है। तो उसी की बात कर रहे थे कि सबसे जो दे रहा है रख लो, खा लो जो दे रहा है, लेकिन वोट उसी को करो जो आपका महाराष्ट्र के विकास के लिए हो। लोकसभा के चुनाव दौरान प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के खिलाफ कथित तौर पर आपत्तिजनक बयान देने के बाद वह विवादों में घिर गए थे और चुनाव आयोग ने उनके खिलाफ मामला दर्ज किया था। इसके अलावा S M S infrastructure limited की अजय संचेती से भी उनके करीबी रिश्ते बताए गए जाते हैं और अजय संचेती पर छत्तीसगढ़ में कम कीमतों पर कोयला आवंटन करने का आरोप लगा था। तो इस तरह के नितिन गडकरी साहब के साथ विवाद भी जुड़े हुए हैं, इन विवादों को भी याद रखा करिएगा। और यही अभी तक की नितिन गडकरी साहब की कहानी है। आगे क्या होता है, किस तरह से इनका राजनीतिक यात्रा रहती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसके लिए आपके पास सोशल मीडिया है ही, आपके पास टीवी चैनल्स हैं ही, आपके पास अखबार भी है ही, तो उसकी आगे की खबर आगे मिलती रहेगी आप लोगों को। आपके दिमाग में भी किसी का नाम हुआ करे तो उसका बताया करिएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे। ठीक है, हम लोग कहाँ जाने वाले हैं।